अस्सलामुअलैकुम, welcome to my YouTube channel. I hope आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और जो लोग पाकिस्तान के बाहर से या फिर कहीं और से सुन रहे हैं तो उनको हेलो बोल देते हैं। और आज मैं आपके साथ इस painful love a tale of broken hearts का नेक्स्ट पार्ट शेयर करने वाली हूँ। और ये स्टोरी जो है अब बिल्कुल एंड ही होने वाली है और उसके बाद एक नहीं बल्कि दो स्टोरी शुरू होंगी जो कि हम एक अल्टरनेट डे पे करेंगे, एक दिन एक करेंगे और एक दिन एक करेंगे। और हमारी जो लिटिल एरोगेंट है वो डेली बेसिस पे हुआ करेगी, लेकिन जो बाकी दोनों यानी कि I don't want a guest और माय लव इज़ डॉन है वो एक दिन छोड़ के आया करेंगी। सो आई होप कि आप उन दोनों को सपोर्ट करेंगे और उनके साथ बिल्कुल भी वैसा सलूक नहीं करेंगे जैसा कि आपने इस बेचारी मासूम सी स्टोरी के साथ कर दिया है। और हाँ, मैं आपको बता दूं कि एक उनमें से wangxian होने वाली है और एक xianwang होने वाली है। सो आप लोग खुश हो जाएं क्योंकि जिनको weiwuxian को टॉप देखना पसंद है वो माय लव इज़ डॉन देख लें, और जिनको वांगजी को टॉप देखना पसंद है तो वो I don't want a guest देख सकते हैं। सो आप लोगों के पास दोनों ऑप्शन है और दो दो ही चॉइसेस हैं। तो चलें, बातें बहुत ज़्यादा हो गई हैं, अपनी स्टोरी की तरफ चलते हैं। वांगजी ने डिसाइड कर लिया था कि वो अपने पेरेंट्स के घर में नहीं रहेगा और वो बस अब जाने ही वाला था वहाँ से। और उसने एक छोटा सा अपार्टमेंट भी ले लिया था जहाँ पर वो और wangxian रहने वाले थे। लेकिन उसके पेरेंट्स ने उसको बहुत ज़्यादा ही सॉरी बोला और बहुत ज़्यादा ही माफ़ी मांगने के बाद फाइनली वो उसे कन्विंस कर चुके थे कि वो wangxian के साथ उसी घर में रहे। लेकिन वांगजी ने कह दिया था कि अगर उन्होंने मज़ीद कुछ भी बुरा किया या उनकी वजह से विंग या फिर wangxian की लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम हुई तो वो सच में घर छोड़ के चला जाएगा। और इस तरह फिर वांगजी दोबारा से अपने उसी घर में रह रहा था। हाँ, लेकिन वो अपार्टमेंट जो उसने खरीदा था वो उसने wangxian के नाम कर दिया था। और wangxian ने तो कितना ही मना किया था ना कि उसे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, लेकिन वांगजी ने कहा था नहीं, ये सब तुम्हारे लिए है और वैसे भी तुम्हें फाइनेंशियली स्ट्रांग होना चाहिए। हाँ, मैं तुम्हारे बाप जितना रिच नहीं हूँ, ना ही मैं तुम्हें वो सब फैसिलिटीज़ दे सकता हूँ जो तुम्हें तुम्हारा बाप दे सकता है, लेकिन फिर भी मैं जितना भी कर सकता हूँ मैं तुम्हारे लिए करूँगा wangxian, और तुम मुझे रोकोगे नहीं, समझे तुम? और ऐसा कहते हुए वांगजी के लहजे में प्यार और मान दोनों ही थे और बस wangxian चुप ही कर गया क्योंकि वो वांगजी के आगे क्यों कुछ बोलेगा, और वो जानता था वांगजी जो भी करेगा उसी के लिए करेगा।
उनकी लाइफ जैसे अच्छी गुजर रही थी। विंगा और वेंचाओ भी अब वापस जा चुके थे और वुशियान ने तो उनको कितना ही बोला था कि वो रुक जाएं, लेकिन उन्होंने बोला नहीं, काम है इसलिए वो अभी नहीं आ सकते, बाद में आ जाएंगे। और फिर एक सुबह वेन चाओ ने वुशियान को कॉल की थी। वुशियान तो अभी ब्रेकफास्ट कर रहा था, इसीलिए वांगजी ने कॉल रिसीव की थी और वेन चाओ बहुत ज़्यादा खुश लग रहा था। उसने वांगजी को बताया कि इस हॉस्पिटल के डॉक्टर ने, हाँ वही डॉक्टर जो कि वुशियान का इलाज कर रहे थे, उन्होंने बताया था कि उन्हें एक आदमी ने खुद से कॉल किया है और उन्हें बताया कि वो अपना हार्ट किसी को डोनेट करना चाहता है और उन्होंने वुशियान का उसको बताया था तो वो बिल्कुल रेडी था। और वांगजी से सुनकर बहुत ज़्यादा ही खुश था। क्या सच में? और उसने वुशियान की तरफ देखा। वुशियान उससे पूछ रहा था इशारों इशारों में कि क्या बात हो रही है। वांगजी ने मोबाइल उसके कान से लगाया और अब वो अपने पापा से बात कर रहा था। क्या क्या कह रहे हैं आप पापा, क्या सच में? और उसे तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि एकदम से ज़िंदगी उसके ऊपर इतनी ज़्यादा मेहरबान कैसे हो सकती है। लेकिन पापा, उस इंसान की अपनी भी तो फैमिली होगी, वो क्यों अपना हार्ट मुझे देना चाहता है? क्या मसला हो गया था उसके साथ? क्या उसको कोई बीमारी है? उसे अब एकदम से उस आदमी की फ़िक्र हो रही थी जो कि उसको अपना दिल ही देने वाला था। वैन चाओ ने कहा, बेबी तुम्हें क्या लगे, कोई मरेगा जिए, तुम अपनी लाइफ की परवाह करो ना, और वैसे भी मैं हर बार तुम्हें ऐसे अपनी लाइफ रिस्क में नहीं डालने दूंगा, तुम्हें जीना होगा, समझे तुम? तुम हमारी लाइफ हो, मेरी और तुम्हारी मामा की, और हाँ अब तो वांगजी भी है, क्या तुम उसके साथ नहीं रहना चाहते? क्या तुम उससे प्यार नहीं करते? तुम नहीं चाहते कि तुम उसके साथ एक हैप्पी लाइफ गुजारो? बोलो कोको, क्या तुम नहीं चाहते? हाँ चाहता हूँ पापा, लेकिन मैं अपनी खुशियों का महल किसी की कब्र के ऊपर तो नहीं बना सकता। ऐसी बड़ी बड़ी बातें करने की कोई ज़रूरत नहीं है बेबी, और वैसे भी तुमने किसी को फोर्स नहीं किया, वो खुद कर रहा है ना अपनी मर्ज़ी से जो कर रहा है। और वैसे भी ऐसा करके तो वो हमेशा के लिए ज़िंदा हो जाएगा ना तुम्हारे अंदर, जब उसका दिल धड़केगा तो वो तो ज़िंदा ही रहेगा ना। प्लीज़ आप तुम ज़्यादा कुछ मत सोचो और आपकी बार इनकार नहीं करना, सच में मैं कह रहा हूँ, तुम्हारी मामा भी यही चाहती हैं वुशियान, समझ रहे हो ना तुम? उसने समझाया था और अब वुशियान चुप भी कर गया था। उसने कॉल बंद कर दी थी और अब वांगजी उसकी तरफ देख रहा था। वुशियान तुम्हारे पापा ठीक कह रहे हैं, तुम्हें ज़्यादा भी दूसरों का नहीं सोचना चाहिए। हाँ लेकिन उसकी अपनी फैमिली का क्या? हो सकता है उसकी कोई फैमिली ना हो, लेकिन हो सकता है ना उसकी फैमिली हो, उसके बच्चे हो सकते हैं, उसकी वाइफ हो सकती है। वुशियान अब तुम ज़्यादा ही सोच रहे हो, और वैसे भी कोई भी इतना ज़्यादा पागल या बेवकूफ़ तो नहीं होता कि अपनी लाइफ को ऐवें ही डेंजर में डाल दे। हो सकता है वो जीना ही ना चाहता हो।
चुप हो जाओ, अब तुम मज़ीद कोई सवाल नहीं करना। और हाँ, अब मैं हूँ डॉक्टर से बात करूँगा और उनसे पूछ लूँगा। तुम अब बस रेडी रहना, हमें तुम्हारी सर्जरी करवानी है। मैं चाहता हूँ मेरी वाइफ एकदम से ठीक हो जाए, एकदम से हैप्पी हैप्पी, ताकि ये जो तुम रोज़ रोज़ बेहोश हो जाते हो इससे तो जान छूटे। अब उसने एंड वाली बात थोड़ी फनी वे में कही थी और अब होशियार ने उसे आगे दिखाई, क्या है समझ नहीं आ रही मैं क्या बोल रहा हूँ, चलो जल्दी से ब्रेकफास्ट करो और हमें कॉलेज भी तो जाना है, समझे तुम? उसने उसे बोला और अब वो चुप करके खाने में बिजी हो गया था, लेकिन उसे इंसान की बहुत ज़्यादा फ़िक्र हो रही थी जो कि इतना बड़ा फैसला कर रहा था और वो क्यों उसे अपना दिल देगा, कौन था वो, उसे तो बहुत ज़्यादा क्यूरियोसिटी हो रही थी। और अब वांगजी और वो कॉलेज जा चुके थे और वांगजी तो कितना ही ज़्यादा केयरिंग और कितना ही ज़्यादा लविंग था ना। हाँ, वो रात को ज़रा थोड़ा बुरा बन जाता था, वो उसको नहीं छोड़ता था, लेकिन दिन में वो कितना ही ज़्यादा केयरिंग था और वो शियान भी समझता था और वो उसका हस्बैंड है। तो और वैसे भी बेचारे ने इतने ज़्यादा साल तो ऐसे अकेले गुजारे हैं, तो अगर ऐसे में वो थोड़ा सा, चलो थोड़े से थोड़ा ज़्यादा ही उससे प्यार करता था तो ये तो उसका राइट था। और वैसे भी हुशियान उसकी वाइफ था तो उसको अपने हस्बैंड के साथ तो ऐसे रहना ही पड़ेगा ना, और उससे भी कोई मसला नहीं था। वांगजी तो जैसे हुशियान को एकदम से ट्रेनिंग ही दिया जा रहा था, वो उसे थोड़ी थोड़ी ड्राइविंग भी सिखाता था, क्योंकि अभी वो छोटा था इसलिए वो ज़्यादा तो नहीं सिखा सकता था, लेकिन उसने उसको बहुत हद तक सिखा दी थी। और हुशियान भी अब खुशी खुशी वांगजी के काम करता था, वो उसे उसके सारे कपड़े भी प्रेस करता था और कभी कभी उसके लिए चाय भी बना देता था। हाँ, लेकिन अभी ज़्यादा उसको काम करने थोड़ी आते थे, खुद कौन सा उसने कभी खाने बनाए थे। और फिर एक दिन वांगजी ने उससे कहा था कि जाओ मेरे सर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, ज़रा चाय बना लाओ, और हाँ ऐसे करना उसमें थोड़ी दालचीनी भी डाल देना। हाँ हाँ ठीक है अभी बना के लाता हूँ, वो शियान ने कहा था। और अब वो चाय बनाने लेके जा रहा था और फिर उसने बाकी चीज़ें तो अच्छे से डाल दी थी, पत्ती भी डाल दी थी, दूध भी डाल दिया था, लेकिन चलो चीनी भी डाल दी थी, लेकिन दाल कौन सी डालनी है उसे तो याद ही नहीं आ रहा था। फिर उसने इधर उधर देखा, चलो कौन सी दाल डालूं, कौन सी दाल, हाँ ये वाली डाल देता हूँ। उसे एक दाल नज़र आई थी जो कि थोड़ी पीली पीली थी, चलो ये अच्छी होगी, इससे सर का दर्द एकदम ठीक हो जाएगा, और उसने वो भी डाल दी थी अंदर।
और उसने जैसे ही चाय जाके वांग जी को दी थी, वांग जी ने जैसे ही वो चाय पी, ये क्या है अंदर? सर आपने तो बोला था दालचीनी डालो, तो कौन सी दालचीनी डाली? हाँ वो जो पीली पीली दाल रखी थी वही डाली है। ओ पागल लड़के, वो दालचीनी नहीं मैंने बोला, दालचीनी बोला था, तो मुझे क्या पता, मुझे तो ऐसे बनानी आती है। और अब वांग जी क्या ही कर सकता था, और उसका तो कसूर भी नहीं था ना, उसने कौन से काम किए थे घर के। और ऐसे ही एक बार उसने जब हाफ बॉइल्ड एग का बोला था तो wangxian तो पूरा अंडा ही तोड़ के बैठा हुआ था। क्या हुआ, क्या कर रहे हो तुम? आपने बोला था कि हाफ बॉइल्ड एग चाहिए, लेकिन मैंने अंडा तोड़ दिया, मैं इसको बॉईल कैसे करूं, मुझे नहीं समझ आ रहा आधे अंडे को कैसे बॉईल करूं। क्या मैं येलो वाला पार्ट बॉईल करूं या मैं वाइट वाला पार्ट बॉईल करूं, और कैसे करूं? उसे तो बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही थी और वांग जी क्या ही कहता। और उसके बाद तो वांग जी ने उससे कुछ भी खाने पीने की फरमाइश करनी तो छोड़ ही दी थी। चलो नूडल्स तो वो बना ही लेता था और चाय भी, उससे ज़्यादा उसने कोई उम्मीद भी नहीं रखी थी। वांग जी ने wangxian के नाम से अकाउंट भी खोल दिया था और उसने बोला था कि आज के बाद जो भी मेरी सैलरी होगी वो तुम्हारे पास आया करेगी, और हाँ मामा पापा के बिजनेस में जो भी मेरे शेयर्स हैं वो भी सब तुम्हारे होंगे। लेकिन आप ये सब ऐसे क्यों कर रहे हैं? मैं ठीक हूँ, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, आप मेरे साथ हैं तो मैं ऐसा क्यों चाहूँगा? क्योंकि मैंने बोला है। और तुम इतने ज़्यादा सवाल क्यों करते हो? मैंने क्या बोला था, मैं चाहता हूँ कि तुम स्ट्रांग रहो, तुम किसी के ऊपर डिपेंडेंट ना रहो। हाँ मैं किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं हूँ, मैं सिर्फ आपके ऊपर डिपेंडेंट हूँ, और मैं किसके ऊपर रहूँगा? आप मेरे हस्बैंड हैं तो मैं आपकी ड्यूटी हूँ ना। हाँ तो इसीलिए तो मैं ये सब कर रहा हूँ ना तुम्हारे लिए। लेकिन आप ऐसा क्यों कर रहे हैं? आप एकदम से जैसे सारा कुछ मुझे ही दिए जा रहे हैं, ऐसा क्यों कर रहे हैं? आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, आपको स्ट्रांग होना चाहिए। हाँ मैं स्ट्रांग हूँ, लेकिन देखो होने को तो कुछ भी हो सकता है ना wangxian, लाइफ का कोई पता नहीं है। देखो अगर मुझे कहीं जाना पड़े और मैं कहीं चला जाऊँ तो तुम क्या करोगे? तो तुम्हें खुद से स्ट्रांग होना पड़ेगा ना, ताकि तुम अपने सारे काम खुद कर सको और तुम किसी के आगे हाथ नहीं फैलाओ, अपने बाप के आगे भी नहीं। मैं तो सब इसीलिए कर रहा हूँ। लेकिन आप कहाँ जाने वाले हैं? नहीं जा नहीं रहा, मैं तो बस वैसे ही कह रहा था ना कि देखो हम दोनों हैं ना, हमारी फैमिली में और कोई है भी नहीं, तो अगर हम में से कोई एक बीमार हो जाए या कहीं चला जाए तो फिर दूसरे को अपना ख्याल रखना आना चाहिए ना। देखो मुझे तो सारे काम आते हैं, मैं तो सब कुछ कर लेता हूँ, तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम भी थोड़ा स्ट्रांग हो जाओ, इंडिपेंडेंट हो जाओ, समझ गए ना तुम? अच्छा ये बात है, हाँ तो और क्या, और तो कुछ भी नहीं है। और तुम इतने ज़्यादा सोचा ना करो ना, इतने ज़्यादा सवाल किया करो। वो हाँ डॉक्टर साहब की कॉल आई थी, वो बता रहे थे कि एक हफ्ते के बाद सर्जरी है और वो जो आदमी है वो बस एक हफ्ते बाद यूएसए से आ जाएगा यहाँ पे, तो तुम रेडी हो ना?
हम्म, मैं रेडी हूँ। हाँ मैं भी रेडी हूँ wangxian। मैं चाहता हूँ तुम ठीक हो जाओ, एकदम हेल्दी हो जाओ, तुम्हारे अंदर कोई पेन, कोई परेशानी, कोई दुख भी ना रहे। मैं सब तुम्हारे लिए कर रहा हूँ। Thank you sir. Thank you किसको बोल रहे हो? आपको। मुझे क्यों? क्योंकि आप मेरे लिए इतना ज़्यादा कर रहे हो, इतना ज़्यादा सोच रहे हो, तो मैं नहीं करूँगा तो कौन करेगा wangxian? मैं तुम्हारा हस्बैंड हूँ और एक हस्बैंड की क्या ड्यूटी होती है? अपनी लाइफ को अपनी वाइफ के नाम कर देना। और अच्छा हस्बैंड तो वही होता है ना जो वाइफ के साथ साथ चले, उसको प्रोटेक्ट करे, उसकी सारी ज़रूरतों का ख्याल रखे और उसको प्रोटेक्ट करता रहे। तो मैं भी तो ये कर रहा हूँ ना, मैं तुम्हें स्ट्रॉन्ग देखना चाहता हूँ और कुछ भी नहीं। आई लव यू wangji, आप सच में बहुत अच्छे हो। हम्म, आई लव यू टू, तुम भी बहुत ज़्यादा अच्छे हो। और थैंक यू तुम्हें नहीं, मुझे तुम्हें कहना चाहिए wangxian। उसने एकदम से wangxian को खींच के जैसे अपने सीने से लगा लिया था। वो दोनों ऐसे ही सोफे पर बैठे हुए थे। लेकिन आप मुझे थैंक यू क्यों बोलेंगे सर? मैंने क्या किया है? तुमने बहुत कुछ किया है wangxian। तुमने मुझे जीना सिखाया है। मैंने तुमसे सीखा है कि इंसान जब प्यार करता है तो वो किस हद तक जा सकता है। तुमने मुझे प्यार किया है, तुमने मुझे एक्सेप्ट किया है। चाहे मैं तुमसे एज में कितना ही ज़्यादा बड़ा था, चाहे मैंने तुमसे कितना ही ज़्यादा रूडली और कितना ही ज़्यादा बुरा बिहेव किया था, लेकिन तुमने मुझे एक्सेप्ट किया। तुमने मुझे बताया कि प्यार हर चीज़ से बढ़कर होता है। तुमने मुझे सेक्रीफाइस का मीनिंग बताया। तुमने wangxian, तुमने मेरी लाइफ में रंग भरा है। तुमने मेरे इस बंजर से दिल में दोबारा प्यार भरा है। तुमने मेरे अंदर की बर्फ पिघलाई है wangxian। तुमने मुझे दोबारा से जीना सिखाया है। तो तुमने क्यों कुछ नहीं किया? सब तुम ही ने तो किया है। तुम मेरी लाइफ हो। मैं चाहता हूँ तुम ऐसे ही जीते रहो और हमेशा खुश रहो। मैं जहाँ कहीं भी हूँ, जैसा भी हूँ, मैं तुम्हें हमेशा खुश देखना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि तुम्हारे होठों पे हमेशा हंसी रहे और ऐसे ही तुम्हारे गालों पे ये डिम्पल पड़ते रहें और तुम्हारी आंखें ऐसे ही शाइन करती रहें wangxian। सर आप तो एकदम से पोइट्री करना शुरू हो गए। क्या आपको भी मामा की तरह पोइट्री का शौक़ है? नहीं, मुझे पोइट्री नहीं आती। मैं तो बस वही कह रहा हूँ जो मेरे दिल में था और कुछ नहीं। हम्म, सही है सर, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा। थैंक यू। हम्म, मुझे भी बहुत अच्छा लगा।
और wangxian, वो तुम ही हो जिसकी वजह से मुझे वीइंग की सच्चाई पता चली। मुझे पता चला कि वो कितना ज़्यादा दुखी और कितना ज़्यादा पेन में है। नहीं तो मैं तो सारी ज़िंदगी उसे गलत ही समझता रहता। अगर तुम ना होते तो मुझे वीइंग कभी नहीं मिलता। मैं कभी भी नहीं जान पाता कि वो मुझसे प्यार करता है और ना कभी वो समझ पाता। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है wangxian। वांगजी ने ये सब कहा नहीं था, लेकिन ये सारी बातें उसके दिल और दिमाग में चल रही थी। ये सब wangxian की वजह से ही तो हुआ था। अगर वो उसकी लाइफ में नहीं आता तो कहाँ वांगजी वीइंग की सच्चाई जान पाता? कैसे वो जान पाता कि उसके पेरेंट्स ने उसको कितना बड़ा धोखा दिया है, और कैसे वो जान पाता कि वीइंग ने उसके लिए कितना बड़ा सेक्रीफाइस किया है जो पूरी लाइफ रहने वाला है। ये सब wangxian की वजह से हुआ था। और वांगजी इसको दिल से एडमिट करता था कि wangxian ही उसकी लाइफ की सबसे बड़ी हैप्पीनेस है और उसके जीने की वजह है। और इस वजह की खातिर अगर उसे अपनी जान भी देनी पड़ेगी तो वो देगा। वो अपने दोस्त वीइंग और अपनी वाइफ wangxian को हमेशा खुश देखना चाहता था और इसीलिए तो वो उसे स्ट्रॉन्ग बना रहा था ताकि जब वांगजी ना हो तो wangxian अपने पाँव पे खड़ा हो सके और वो वीइंग बन के ना रह जाए, वो किसी मजबूरी की वजह से किसी का सर्वेंट बन के ना रह जाए। वांगजी बस यही चाहता था। वो wangxian से प्यार करता था, वो उसको स्ट्रॉन्ग देखना चाहता था और उसको स्ट्रॉन्ग देखने से ज़्यादा ज़रूरी था उसको ज़िंदा देखना, और वो उसे ज़िंदा देखना चाहता था, उसे खुश देखना चाहता था। और इसके लिए उसको जो भी सही लगेगा, जो भी करना पड़ेगा वो करेगा, लेकिन वो wangxian को अपनी आंखों के सामने ऐसे मरते हुए नहीं देख सकता। वो अपने वीइंग के बेटे को ऐसे मरने नहीं देगा, उसने सोच लिया था। और wangxian तो ऐसे ही उसके सीने पर सर रखे रखे सो ही चुका था और वांगजी उसकी आंखों से तो पता नहीं कब दो आंसू जैसे नीचे गिर चुके थे। उसने बहुत बड़ा ही फैसला कर लिया था, लेकिन उसे इस फैसले पे कोई रिग्रेट नहीं था, कोई परेशानी नहीं थी। वो बहुत ज़्यादा दिल में सुकून महसूस कर रहा था। ज़िंदगी क्या है, गुजर गई है ना, और वो जितनी भी है वो इसमें wangxian को बहुत ज़्यादा खुशी और बहुत ज़्यादा प्यार देना चाहता था ताकि wangxian हमेशा उसको अच्छे वर्ड्स में याद करे, उससे प्यार करता रहे और कभी उसको भूल ना सके। वांगजी जाने क्यों ही रोए जा रहा था और wangxian तो बेखबर सोए जा रहा था।
उनकी शादी को तीन हफ्ते गुजर चुके थे और wangxian ने अपने एग्ज़ाम्स भी दे लिए थे और अब बस एक दिन रह गया था जब wangxian की सर्जरी होने वाली थी। वांगजी ने weiying और वेनचाओ को भी बुला लिया था। वो चाहता था कि wangxian इस टाइम पे अकेला ना रहे, उसके पेरेंट्स को उसके साथ होना चाहिए। ये उसके लिए बहुत बड़ा टाइम है। और वेनचाओ और weiying भी तो उस इंसान से मिलना चाहते थे जो उनके बेटे को अपना दिल देने वाला है, लेकिन डॉक्टर ने उनको बोला कि वो जो भी है वो शो ऑफ नहीं करना चाहता, वो बस अपनी खुशी से ये सब कर रहा है और वो किसी के ऊपर एहसान भी नहीं जताना चाहता। और उसने डॉक्टर से प्रॉमिस लिया है कि वो नहीं बताएगा कि वो कौन है। और डॉक्टर ने कहा था मैं अपनी ड्यूटी से मजबूर हूँ, मैं ऐसा नहीं कर सकता। और वैसे भी आप लोगों के लिए तो wangxian की लाइफ इम्पॉर्टेंट है ना, और जो भी है वो ऐसे सब के बीच में अपने आप को ज़ाहिर करके अपनी नेकी को ज़ाया नहीं करना चाहता, वो अपने सेक्रीफाइस को इस तरह से वेस्ट नहीं करना चाहता। इसलिए आप लोग प्लीज़ उसके लिए दुआ करें कि वो जो भी कर रहा है वो अच्छे से हो जाए और जिसके लिए कर रहा है उसे ये चीज़ फ़ायदा दे दे। और प्लीज़ आप मज़ीद कोई सवाल मत पूछें। डॉक्टर कह रहा था और डॉक्टर खुद भी बहुत ज़्यादा उदास लग रहा था और उसकी आंखें तो जैसे छलकने को थी, लेकिन उसकी ड्यूटी थी, उसे ये सब करना पड़ेगा। उसने बहुत सारे लोग देखे थे जो रोज़ कभी बीमार तो कभी अच्छी हालत में हॉस्पिटल से जाते थे, कुछ मर भी जाते थे और उसने कितने ही पेनफुल सीन देखे थे। लेकिन कल जो वो देखने वाला था वो उसके लिए एक बिल्कुल नया ही केस था, जहाँ पे कोई अपने किसी बहुत ही प्यारे को अपना ही दिल देने वाला था ताकि वो ज़िंदा रह सके। वो उसे मरने नहीं देना चाहता था, वो उसे ज़िंदा रखना चाहता था। और वो जो कोई भी था उसके लिए अपनी लाइफ से ज़्यादा उस पेशेंट की लाइफ इम्पॉर्टेंट थी। और आखिर कौन था वो, ये तो हमें नेक्स्ट पार्ट में ही पता चलेगा। सो नेक्स्ट पार्ट जो होगा वो सेकंड लास्ट होगा और उसके बाद लास्ट पार्ट होगा। सो आई होप आप लोगों को आज का पार्ट अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मुझे बताइएगा। और हाँ, अगली जो स्टोरीज़ आने वाली हैं उनको भी सपोर्ट कीजिएगा और अपना ख्याल रखिएगा और मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।